चंडीगढ़ में पिछले कई दिनों से कर्फ्यू लगा हुआ है और जाहिर सी बात है लोग अपने घरों में कैद हैं और खासकर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके घर में चूल्हा चौका तक नहीं जला है और उसमें छोटे छोटे बच्चे भी हैं। तो चंडीगढ़ पुलिस ने एक पहल की है। इस पहल के दौरान चंडीगढ़ की एसएसपी को आप देख सकते हैं, सैनिटाइजर बांट रहे हैं, मास्क बांट रहे हैं और छोटे बच्चे खासकर PIZZA को पसंद करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि वो पूरा ट्रक चंडीगढ़ पुलिस का है और निशुल्क, यानी कि कोई PIZZA इनसे इसके पैसे नहीं लिए जा रहे। मैम ये बताइए, ये आइडिया आपके दिमाग में कैसे आया और किस तरीके से आप इसको अमल में लाई हैं?
आ, हमें पता लग रहा था कि आ, जो घर में बैठने वाला काम है बड़ा ही बोरिंग है, सभी लोग जो है वो बोर हो रहे थे। आ, तो बड़ों को भी समझाना बड़ा मुश्किल हो रहा था कि घर में बैठना है। तो ऐसे हालत में बच्चे जो कि बहुत चुलबुले होते हैं उनको घर में कैसे बिठाया जाए, तो आ, थोड़ा सा माँ बाप के लिए भी परेशानी हो रही थी। तो इसलिए हमने सोचा कि ये जो PIZZA है एंजॉय करते हैं बच्चे खाने में, इसको बांटा जाए ताकि थोड़ा सा खुशी उनको भी मिले घर में बैठे।
और ये जो इलाका है खासकर स्लम इलाका है, दूसरा ये आ, मास्क और सैनिटाइजर शायद यहाँ तक नहीं पहुंचे होंगे, तो इसके बारे में भी आप लोगों को अवेयर कर रहे हैं।
हाँ जी बिल्कुल, सैनिटाइजर्स जो है वो आ, बहुत ज़रूरी है, हाथों को साफ रखना है बार बार, हेल्थ प्रोटोकॉल सेफ्टी प्रोटोकॉल के बारे में भी हम इनको जागरूक करना चाह रहे हैं।
यहाँ पर ये PIZZA दरअसल डोमिनोज अपनी डिलीवरी नहीं कर पा रहा था और उनके पास स्टॉक काफी हो गया था। उन्होंने चंडीगढ़ पुलिस के साथ मिलकर इसको फिलहाल मुफ्त में बांटने का फैसला लिया है। तो अपने आप में एक संदेश भी है और लोगों की जरूरत भी है। कैमरामैन गुंजीत कुमार के साथ सत्येंद्र चौहान, चंडीगढ़, आज तक।